गुजरात एहम्दाबाद में चुनाफ का माहौल जोर शोर से चुर रहा है जिसमें मुरादबाद लोगसभा सीट से इमरान प्रताबगडी ने कॉंग्रिस के प्रिच्वार प्रसार की कमान अपने हाथों में ले लिया एहम्दाबाद वेजलपूर वधासभा वस्तार में चुन्त सभा रखी गई है जिसमें कैंडिडेट राजु भाई के लिए कॉंग्रिस को बोट देनी की जुन्ता से अपील की गई जुन्ता की और से भारी भीड देखने को मिली काफी लोग इमरान प्रतापकडी को सुनने के लिए आये थे जुन्ता की भीड देखकर वेजलपूर वधासभा का महौल कॉंग्रस पार्टी को लिकर अलग सही देखा गया आपको बताते चले है हम्दाबाद के वेजलपूर किये थे कॉंग्रेस सरकार आएगी तो पहला काम वो वाइदों को काईदे में बदल देगी जो लोगों के लिए हैं लोगों के वास्ते हैं और यह भी का जाता है बीजेपी आरोफ लगाती है कि यह जो मुप्त की रेवडी है यह कॉंग्रेस पार्टी भी देने जा रही है यह कोई मुप्त की रेवडी नहीं है यह लोगों का पैसा लोगों के लिए खर्च करना है इसमें कोई मुप्त की बात नहीं है लोग टेक्स बरते हैं जी एस्टी देते हैं इंकम टेक्स देते हैं और कई सारे टेक्स देते हैं तो यह उनका पैसा उनको वापस लोटाने का इस लिए राउल गांदी ने वो पैसे लोगों में बाठने का काम किया है कॉंग्रेस ने 2017 में भी बहुत अच्छा प्रदसन किया था और इस बार भी लगता है कि अच्छा प्रदसन आपके हिसाब से करने वाली है कॉंग्रेस इस बार गुजराद में अपनी सरकार बनाएगी और सो के पार का हमारा टोटल होगा और हम विजान सब्बा पर कबचा करेंगे और कॉंग्रेस का तिरंगा जंडा लहराएंगे तो यह थे कॉंग्रेस के जो विजायक है राजिंद्र कुमार और यह बता रहे थे के कॉंग्रेस जो है वो इस पार बहुत ही अच्छी सीटों से जीतने वाली है और जीत कर जो यहां की जो विजलबूर की इस विज़े प्राप्त करेंगी जो विजलबूर के साथ चुनाओ लड़ रहे हैं और यहां सरकार बनाने जा रहे हैं बहजलबूरा हम एक तरफा जीतने जा रहे हैं जंता का उस्था बता रहा है के चुनाओ कॉंग्रेस पार्टी से ज्यादा चंता खुद लड़ रही है भाजपा सरकार के खिलाफ इस च जंता कॉंग्रेस से बहुत चाहती है कि कॉंग्रेस के लिए बिलकुल 27 साल में भारते जंता पार्टी ने जो बदहाली दी है जंता चाहती है कि वो बदहाली से निजात मिले छुटकारा मिले